औषध, अभय एवं ज्ञान शास्त्रों में वर्णित है ये चार प्रकार के दान, जिनसे होता है प्राणी मात्र का कल्याण। परम पूज्य वात्सल्य मूर्ति जिन धर्म प्रभाविका aryika रत्न श्री 105 Srashti Bhushan Mata Ji की मंगल प्रेरणा एवं आशीर्वाद से सृष्टि मंगलम सेवा समिति द्वारा बच्चों की शिक्षा, असहाय गरीबों को इलाज एवं रोजगार प्रदान कर की जा रही है अद्भुत धर्म प्रभावना।
105 aryika श्री Srashti Bhushan Mata Ji की जय। मैं सीमा, मेरा बेटा, हम सूरत में रहते थे। एक दिन ये स्कूल जा रहा था, एक्सीडेंट हो गया। एक्सीडेंट के 6 महीने बाद इसको ब्रेन कैंसर हो गया, ऑपरेशन हो गया। ऑपरेशन के बाद इसको लकवा मार दिया। मेरी हालत बहुत ख़राब हो गई, दर दर की मैं भिखारी हो गई। मेरे को कुछ नहीं सूझा, मैं क्या करूं। मैं फिर किसी ने मेरे को mata ji के बारे में बोला, मैं mata ji के पास आई। mata ji बोली, बेटा तू सही जगह आई है, अब तू मेरी शरण में रह। मैं माता की शरण में रही। mata ji मेरा इतनी अच्छी तरह से देखभाल करती हैं, उन्होंने मुझे रहने को दिया, इतना अच्छा से ख्याल रखती हैं, खाना पीना, कपड़ा लत्ता, मैं इसका इलाज करवाया।
आप भी मानव सेवा के लिए अपनी चंचला लक्ष्मी का सदुपयोग करें। mata ji के मंगल आशीर्वाद एवं प्रेरणा से संचालित सृष्टि मंगलम सेवा समिति द्वारा मानव सेवा के कार्य से आज ही जुड़ें और करें महापुण्य का अर्जन। आप अपनी दान राशि निम्नलिखित खाता संख्या में जमा करा सकती हैं। सृष्टि मंगलम सेवा समिति, account number 011901000324429, Bank of Baroda, IFSC code BARBOSHRIMA, branch Shri Mahavir ji, Punjab National Bank, account number 0212000101177277, IFSC code PUNB0021200। आपके द्वारा दी गई सहयोग राशि की रिसीप्ट प्राप्त करने हेतु संपर्क करें 9376571003। सृष्टि मंगलम सेवा समिति से जुड़ने वाले सदस्यों का नाम एवं फोटो Jinvani channel पर प्रसारित किया जाएगा। इस कार्यक्रम के पुण्यार्चक हैं श्री अनिल जैन, श्रीमती शशि जैन, निवासी मुरादाबाद, उत्तर प्रदेश, श्रीमती सरिता MK जैन, राष्ट्रीय अध्यक्ष महिला महासभा एवं भूतपूर्व अध्यक्ष तीर्थ क्षेत्र कमेटी, स्वर्गीय श्री हेमचंद्र जैन पुष्पांजलि पीतमपुरा एवं स्वर्गीय श्रीमती पुष्पा देवी जैन की स्मृति में पुत्र एवं पुत्रवधु श्री आनंद जैन, श्रीमती सुधा जैन, सृष्टि मंगलम सेवा समिति में धर्म रक्षक का पद प्राप्त किया। श्री संजय जैन, श्रीमती नीलम जैन, निवासी पुष्पांजलि पीतमपुरा, श्री सुभाष चंद्र जैन नावला वाले, श्रीमती सुलोचना जैन, निवासी इंदौर, मध्य प्रदेश, श्री आलोक जैन, श्रीमती श्वेता जैन, मुरादाबाद, उत्तर प्रदेश, श्री अमित जैन, डॉक्टर ऋचा जैन, कोटद्वार, उत्तराखंड।
मैंने उनको दे दी। और वो आया तो उसके अंदर इतना क्रोध आया, कुछ साल बाद आया, पता चला वेदवती की तो शादी हो गई। और कहते वो शादी सुधा को भी जबरन लेने के लिए कि ये मुझे मिलना थी, इसको कैसे मिल गई। और उसको मारकर उसके पिता ने विरोध किया तो पिता को मार दिया उसने, और पति ने विरोध किया तो पति को मार दिया। उस समय वेदवती की पर्याय में उसने एक निदान किया था कि आज तू मेरे पति और पिता के वंश को तूने नाश किया गए, एक बार मुझे शक्ति मिलेगी तो मैं भी तेरे दोनों पक्ष को नाश कर दूंगी। और उस समय की देखिए निदान कैसा, कितना रावण को, कितना ज्ञानी, कितना विद्वान, कितना बली, कितना धनपति, और वो वेदवती की पर्याय का निदान उसे यहाँ भोगना पड़ा। ससुराल पक्ष यानी रावण की ससुराल पक्ष के लोगों को भी मारा, मारे गए उस युद्ध में। रावण का ससुर मय राजा था, विद्याधरों का स्वामी था, 14,000 विद्याधरों का स्वामी था राजा मय। मंदोदरी कोई छोटे मोटे राजा की बेटी नहीं थी, और रावण की मौत का कारण भी बनी। इसलिए हम लोगों को ध्यान रखना है। क्या कहा है कुंद कुंद स्वामी ने कि जो सम्यक दर्शन के साथ पूजा करता है वो नियम से निर्वाण जाता है, और जो मुनियों को आहार देता है, आहार की अनुमोदना भी करता है, वो भी नियम से कुछ काल बाद मोक्ष चला जाता है। और दोनों का फल भी अलग बताया। यदि आपने कोई मंदिर में दान दे रहा हो, चतुर्मास में दान दे रहा हो, और आपने सोच लिया करने दो कमेटी को, देखे कैसे कर लेगी, और आपने किसी को इतना भी कह दिया कि रहने देना, अभी तो दिया था फिर बाद में दे देना, समझ लेना तुमने अंतराय बांध लिया। तुम तो दे नहीं सकते और वो दे रहा था, आपने सिर्फ इतना कह दिया अभी काय को दे रहा, और बहुत से मौके पड़ेंगे। अरे बहुत से मौके पड़ेंगे, लेकिन तुमने तीव्र अंतराय का बंद कर लिया, क्योंकि ये निदत्ती और निकांचित जैसे कर्म बन जाते हैं। देव और गुरु की अवहेलना का परिणाम कितना भोगना पड़ता है, आपने कभी सोचा? अंजना आदि को क्यों भोगना पड़ा? देव की अवहेलना का परिणाम था। 22 घड़ी को प्रतिमा छुपा दी थी, उसका परिणाम 22 साल तक पति से वियोग रहा।
और एक नहीं अनेकों दृष्टांत हैं। रुक्मणी आदि के जीव ने दुर्गंधा सुगंधस्मी की आप कथा पढ़ते हैं, द्रौपदी की पूर्व की कथा, ये तीन कथाएं एक सी हैं जो कि भूल से भी गुरुओं की अवहेलना कर दी और उसका परिणाम कितना घातक हुआ। मनोविनोद में भी, टाइम पास करने के लिए भी किसी गुरु की चर्चा मत करना, क्योंकि वो तो ध्यान में, सामायिक में, प्रायश्चित में, पश्चाताप से, आराधना से, जिनेन्द्र देव की वंदना से कर्म काट लेंगे। आप काटने कहाँ जाओगे? और आपको एक भव में नहीं, अनेकों भव भवांतरों में। बहुत सुंदर कुंद कुंद स्वामी कहते हैं, जिनुद्धार पदिष्ठा जिन पूजा तीर्थ वंदन विषयम दंदन नाई भुंजई जिन भुंजई नरह गई दुखा। और कहते पुत कलत विदुरो दारिंदो पंग मूक बहिरंदो चंडा लादि कुजादी पूजा दानाई दब्बहरा। दान मुनियों को दिया जाता है, पूजा जिनेन्द्र देव की की जाती है। ध्यान रखना, दानम पूजा मुखम बोला जाता है तो आप सोच लो तो हमने तो दोनों काम कर दिए, मंदिर में दान कर दिया और भगवान की पूजा कर ली। आचार्य कहते हैं दान चतुर्विधि संघ को देना और पूजा जिनेन्द्र देव की आराधना उपासना विधान आदि में भी योग शक्ति से जरूर देना, और नहीं तो क्या पढ़ा आपने अभी सुना, पुत कलत विदुरो दारिंदो मूक बहिरंदो, कह दिया शरीरों में बीमारियां होंगी, आप भोग ले आओगे तो इच्छित फलम न लभई जई लभई तम न भुंज देनी ना। एक तो इच्छित फलों की प्राप्ति नहीं होती और हो जाए तो भोग नहीं सकते हो। आज का आदमी का यही हाल है, घर में बहुत सुंदर सब कुछ व्यवस्था है लेकिन नींद नहीं है। घर में खाने की सामग्री है, खा नहीं सकते हैं, सब साधन है लेकिन ठीक शरीर की मशीनरी काम नहीं करती है। क्यों? क्योंकि कहा था पहले काम देव पूजा, बाद में काम दूजा। आजकल तुम देव पूजा तो बिल्कुल छूट गई, लोग कहते हैं बुढ़ापे में पूजा कर लेंगे। हमने कहा दौलत राम जी कहते हैं जब लो न रोगी जरा गगे तब लो जटत निजीत करो।
जब लो न रोग जरा गहे तब लो झटत निजित करो। जल्दी से जल्दी हित करो। कौन सा हित करो? एक दिन भी जिनेंद्र देव की आराधना से वंचित मत रहो, क्योंकि जितनों ने पुण्य का बंध किया था, सुदर्शन सेठ के जीव के बारे में आता है कि ग्वाला था, सेठ की गायें चराता था और सेठ को देखकर ये भावना कर ली थी कि मुझे भी इन जैसा मौका मिले। सिर्फ देखा था और उस देखने का परिणाम देखो, सुदर्शन सेठ हो गया और दुर्घटना से मरा था। सोचे कोई ऐसे आराम से मर गया, नहीं, गायें चराता था। एक दिन एक गाय पानी में, नदी में उतर गई, उसे बचाने के लिए छलांग लगाई तो कोई लकड़ी का ठूठ था, वो पेट में चुभ गया और ज्यादा रक्तस्राव होने से मर गया। लेकिन मन में भावना रहती थी कि कभी समय आएगा जब मैं भी जिनेंद्र देव की पूजा करूंगा, सामायिक करूंगा। और ऐसा सामायिक का व्यक्ति, ऐसी योग्यता प्राप्त हुई कि शमशान में जाकर ग्रस्त अवस्था में भी सामायिक करते थे। और आपको पता है रानी मोहित हो गई, रानी मोहित हो गई। रानी ने एक पुतला मंगाया, क्योंकि कुछ षड्यंत्र तो बनाना था, और वो सेठ के मित्र थे। पहले बुलाया तो वो कह के चले गए कि नहीं, मुझ में ऐसी योग्यता नहीं है, मैं पुरुष नहीं हूँ। लेकिन अचानक एक दिन मनोरमा को रथ में बैठे हुए देखा, कहा ये सुंदर स्त्री किसकी है? दासी ने कहा ये सेठ सुदर्शन की पत्नी है। कहने लगी इसमें गोद में बेटा बैठा है वो किसका है? वो कहने लगे सेठ सुदर्शन का बेटा है। बस रानी को लगा मुझसे झूठ बोल कर गया, अब तो इससे बुलाऊंगी। और वो सामायिक में बैठे थे। रानी की कुचेष्टा जानने के बाद नहीं आए रानी के यहाँ, तो उसने एक बार पुतला मंगा लिया और पुतले को दासियों को रोकने की कोशिश की। दासियों ने वो पुतला था, वो तो मिट्टी का पुतला था, पटक दिया और कहने लगी दासी, रानी ने देवता था बुलाया था, आप लोगों ने ऐसा किया, रानी सजा देगी। रानी ने भी बहुत क्रोधित हुई कि तुमने ऐसा ऐसा किया, हमारी देवी का पुतला था ये था। लोगों ने कहा माफ करना, अब कोई आएगा तो नहीं रोकेंगे। कहने लगी अभी और पुतले आएंगे, रोकना नहीं। और पुतले क्या आएंगे, सेठ सुदर्शन को ही उठवाना था, उससे उठवा लिया। और आपको पता है जब चेष्टाएं कुचेष्टाएं सफल नहीं हुई तो दूसरा रूप बदल दिया।
रोने चिल्लाने लगी, कहने लगी ये मुझ पर बुरी नजर डालने के लिए आया, देखो ढोंग बना रहा है, ऐसे बैठ गया। दासियों को बुला लिया, नौकरों को बुला लिया, राजा को पता चला, राजा ने आदेश दे दिया कि इसे सूली पर चढ़वा दो। जब सेठ सुदर्शन को मिसा दोष लगाया, रानी के कहे भूप ने सूली पर चढ़ाया। उस वक्त तुम्हें सेठ ने जब ध्यान में ध्याया, सूली से उतार उसको सिंहासन पर बिठाया। लेकिन उन्होंने कोई याचना, कोई सफाई पेश नहीं की। उनके अंदर तो ये ध्यान था कि शरीर चला जाए लेकिन मेरी प्रतिज्ञा भंग नहीं होना चाहिए, और अब तो उपसर्ग आ गया, मैं क्या सफाई दूं, चला जाऊंगा लेकिन अपने आप को अपने आप से दूर नहीं करूंगा। और ध्यान में बैठे थे, सूली पे चढ़ा दिया। देवों के आसन कंपायमान हो गए कि आज एक धर्मात्मा सीलवान, सील से लोगों का विश्वास उठ जाएगा। देवताओं के आसन कंपायमान हुए और जो सूली लगनी थी वो फूल माला गले में डल गई। कई बार प्रयास किए गए, सब प्रयास अब सफल हुए और उसके बाद राजा भी नतमस्तक हो गया। बाद में रानी का चरित्र प्रकट हो गया, लेकिन उन्होंने रानी को भी मृत्यु की सजा नहीं दी। एक नहीं अनेकों दृष्टांत है धर्मात्माओं के। यदर्चा भावे ने प्रमुदित मना दुर्दरिये क्षणादासी सर्गी गुण गण समृद्धा सुखनिधि। क्या कहते हैं, प्रमुदित भाव से जिनेन्द्र देव के चरणों में एक पाखुड़ी ले गया था और मर गया। आप क्या कहेंगे, ये क्या फायदा, ऐसी पूजा से बचा नहीं पाए भगवान। लेकिन नहीं, भलाई में हो अगर मौत तो जीने से बेहतर है, बुराई का तो जीना मौत के सदमे से बदतर है। बुराई में मत जीना, बुराई की आदतों में मत जीना, क्योंकि अच्छी आदतें भी लग जाती हैं और बुरी आदतें भी लग जाती हैं। अच्छी आदतें तुम्हारे जीवन को आदर्श बना देती हैं और बुरी आदतें आपको जीवन में नफरत का शिकार बना देती हैं। जुआरी शराबी को कोई बैठाना नहीं चाहता है और कोई धर्मात्मा से दूर नहीं होना चाहता। पुण्यात्मा को जीव कहता है हमारे मित्र ने रोज पूजा करते हैं, रोज अभिषेक करते हैं, श्रावक है, बहुत बढ़िया व्रती है। आपने कभी सुना?
यदि शराबे पीना भी है तो कहते लोग पीते हैं पी पी के गिरते, हम तो पीते हैं गिरते नहीं हैं। हम तो पीते हैं भक्ति का प्याला। जो भक्ति का प्याला पी ले, जिसे नशा चढ़ जाए कि रोज पूजा करना है, रोज आराधना करना है, रोज गुरुओं के चरणों में जाना है, वो सूली भी सिंहासन बन जाती है।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्चक थे श्रीमती रामप्यारी बाई, अध्यापिका मुंगावली वाले, सर्वज्ञ ज्वेलर्स, संस्थापिका सृष्टि मंगलम सेवा समिति, श्री रविंद्र प्रसाद जैन, श्रीमती वीना जैन, निवासी राणा प्रताप बाग दिल्ली, श्री सुभाष जैन, श्रीमती उमा रानी जैन, निवासी सहारनपुर नानौता वाले, श्रीमती उमा जैन, धर्मपत्नी श्री योगेश जैन, फॉर्म वाले, निवासी सेक्टर 4 गुरुग्राम। अध्यक्ष रामनगर अहित क्षेत्र श्री विनोद बिहारी, श्रीमती मिथिलेश मोठिया, निवासी रामपुर उत्तर प्रदेश। मनोज जैन, अक्षय, आस्था, ऋतु, उज्जवल, विकास जैन, वर्षा जैन, आर्जव जैन, अर्नव जैन। परम पूजनीय वात्सल्य।